बिस्मिल्लाहर्मार्मार्राहीम, अस्सलाम अलेकम विवर्स, विवर्स डेटा स्ट्चर्चर्ज और अलगुर्दम स्रीज के साथ मैं हूं मुहम्मद सब्देडोगर, विवर्स पिछली वीडियो के अंदर हमने स्लेक्शन सॉट और बवल सॉट के बारे में डिसक्स किया था तो विवर्स आज की वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि हम इंसर्चंट सॉट को हम कैसे करते हैं तो आज़े स्टार करते हैं इन इंसर्चंट सॉट स्टार बाई कंस्रेटिर्ग अलिमेंट आफध डाय डेटा इफड आउट अवड और दैन स्वेप दें विवर्स हम सबसे पहले का करते हैं अरे के दो पहले element जो एनन को लेते हैं अगर वो proper order में नहीं है तो उनको हम क्या कर देंगे swap कर देंगे उसके बाद consider the third element insert it into the proper position among the first three elements उसके बाद हम तिसरे element को उसके अंदर शामल करेंगे या insert करेंगे और उस तिसरे element अगर वो proper position के पर यह नहीं है तो उसको भी position जो है न वो भी कर देंगे अगर वो first में आ रहा है या second में आ रहा है तो उसको उस position के उपर जो है न हम क्या कर देंगे insert कर देंगे consider the fourth element insert it into the proper position among the first four element उसके बाद हम चौता element insert करेंगे और उसको भी उस proper position के उपर insert कर देंगे जो इसकी चौरों variable के अंदर या element के अंदर position बन रही है जैसे वीवर्स हमारे पास यह कर रही है तो हम क्या करेंगे इसके पहले दो element को consider करेंगे अगर तो यह proper order में नहीं है तो इनको swap करेंगे बलके यह पहले proper order में है तो इनको swap नहीं करेंगे और आपका पहला phase जो एना वो complete हो जाएगे उसके बाद इवर्स second phase के अंदर हम क्या करेंगे third element को insert करेंगे और देखेंगे कि यह proper order में है या नहीं है जबकि यह proper order में नहीं है क्योंकि 12 जो है न वो 20 एंड 64 से छोटा element है तो इसको यानि कि पहले element के आना चाहिए तो यह वाला 64 और यह 20 जो है न यह right side पे shift कर जाएंगे तो यह देखें 12 पहली जगा पे आ गया है index पे आ गया और 20 और 64 जो है न वो right side पे shift कर गए उसके बाद अगर phase 3 की बात करते है वीवर्स तो उसके बाद हम fourth element जो हमारा three है उसको शामल करते हैं अब three जो है न यह proper order में नहीं है यानि कि अपनी position पे नहीं है तो three जो है न first order पे आना चाहिए यानि कि इसको position पे आना चाहिए तो अब यह 64, 20 and 12 जो हैना right side पे move कर जाएंगे और three उसको जो पहला index है वहाँ पे हम इसको शामल कर देंगे और इस तरह आपकी array जो है न वो sort हो जाए तो इस method को वीवर्स हम insertion sort का नाम देते है तो अगर वीवर्स हम इसकी coding की बात करते हैं तो वैसे हमने एक array example लिए उसके अंदे private data member तरह के तो पर हमने एक array लिए fourth number की और उसको हमने क्या कर दिया जी यहाँ पे initialize कर दिया और उसको हमने यहाँ पे show कर दिया है show के method के थरू और उसके बाद insertion sort का method जो हैना हमने यहाँ पे एक समझने create कर दिया इसका तीन वेरियबल लिए है value का आई का और जे का आई आउटर लूप के लिए हम यूज कर रहे हैं और जे जो है न हम inner log के लूप के लिए हम यहाँ पे यूज करेंगे पहले index की value जो हम value के अंदर store कर देंगे और i is equal to j is equal to i हो जाएगा if यानिके j की value अगर 0 से बड़ी हो या बराबर हो and value जो है न वो उस j-1 index के जो array की value है और value जो हमने यहाँ पे पहले index value दी हुई है अगर वह चोटी है and का रेटरा दोनों condition अगर true हो जाती है तो हम क्या करेंगे जो आपकी value है उसको right side shift कर देंगे right side shift कर देंगे और जो नई value हमने चोटी value आ रही है उसको हम यहाँ पे क्या कर देंगे sort कर देंगे और उसके बाद जो हमारी array sort हो जाएगी उसको हम यहाँ पे sort array के नाम से यहाँ पे show कर देंगे इस तरह main function के अंदर हमने क्या किया array का class का object लिया और उसके यहाँ पे हमने show को call कर दिया तो यहाँ पे देखे पहले हमारी array जो है ना वो कैसे show हो रही यह ठीक होगे 20, 64, 12 and 3 अगर विवर्स मैं की position थोड़ी सी change कर देता हूं यहाँ पे जी जोड़ी मैं यहाँ पे ट्वाव कर देता हूं और यहाँ पे अगर मैं 64 तो यहोड़ी कर देए और किजिए होगे यह हमारे पास 3, 12, 20 and 64 जो है न वो सौट आडर में जो है न वो आच चुके आप इसे रोको जितना मरदी आप बढ़ा लें यहां पर 5 वैलिमेट अगर आप शामल करना जाते है तो यहां पर 5 इसकी लेट कर दें और यहां पर आप इसको 9 की वैलिय दे दें आप यहां पिसको 5 करदेंगे तो यहां पर यह एक़े वैलिय उसको बढ़ा देंगे यह हम करंगे 4 कर देंगे और उसके बाद इसको भी हम क्या करंगे 5 कर 댈 सेव करने के बाद हम जैसे रन करेंगे तो यह देखें 3 9 12 20 and 64 जो है न वो हो जागी है तो ये इसका वीवर्स बेसिक कोड़ है इंसर्शन सौर्ट का जिससे आपके रहे जो है वो सौर्ट हो जाएगा तो वीवर्स मैं अमीद करता हूँ कि आज के लेचर के आपके समझ आगी होगी मेरे वीडियो देखने का शुक्रिया तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें तो नेक्स लेचर तक बाई ओके लाफेस